Hello everyone, welcome back again एक और नई वीडियो। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ cs rank के टॉप टेन ऐसे सीक्रेट और हिडन प्लेस जिनका यूज करके आप भी इजीली अपनी रैंक पुश कर सकते हो। और बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं अपनी नंबर टेन ट्रिक पर, जो आने वाली है हमारी मील साइड पर। अगर आपका राउंड भी इस साइड से स्टार्ट होता है तो आपको फटाफट रन करते हुए इस ट्रक के पास आ जाना है एंड इसके ऊपर आप दो से तीन बारी जंप करोगे तो आप इसके ऊपर आ जाओगे। एंड यहाँ पर आने के बाद आप आते ही यहाँ से एनिमी को किल करना स्टार्ट कर दोगे। एंड जैसे आप इस क्लिप में देख पा रहे हो कि मैं यहाँ से एनिमी को कैसे ईजिली किल करता जा रहा हूँ और एनिमी बिल्कुल भी नोटिस नहीं कर पा रहे हैं कि मैं उनको कहाँ से किल कर रहा हूँ। एंड अगर आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट करके बता दो आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। और अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, जहां पर मैं सभी का रिप्लाई देता हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड यहां पर अपने टॉपिक को चेंज करते हुए आते हैं अपनी ट्रिक पर और यहाँ पर लास्ट का ही एनिमी बचा होता है जो मेरे को दिखाई दे जाता है एंड इसको भी मैं ईजिली किल कर देता हूँ और यहाँ पर ईजिली हमारा विक्ट्री हो जाता है। चलते हैं अपनी नंबर नाइन ट्रिक पर, जो होने वाली है हमारी कैप टाउन पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको यहाँ डस्टबिन के पास आकर एक gloo wall ऐसे लगा देना है एंड उसके बाद आपको डस्टबिन पर जंप करके इस घर के ऊपर आ जाना है। और यहाँ पर आ जाने के बाद आप देख सकते हो कि आप यहाँ पर कितना ज़्यादा एरिया कवर कर सकते हो और जो एनिमी साइड से आते हैं आप उनको भी यहाँ पर ईजिली किल कर सकते हो। और यहाँ सामने जो घर दिख रहा है उसके ऊपर जाकर एनिमी कैंप करते हैं एंड रेस भी करते रहते हैं, आप उनको भी यहाँ से ईजिली किल कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो कि मैंने इस एनिमी को बहुत ही आसानी से डाउन कर दिया था, बट उसका टीममेट उसको फिर से रिवाइव देने लगता है, बट फिर से मैं उसको ईजिली किल कर देता हूँ और यहाँ पर उसके टीममेट को भी किल करके अपना ईजिली विक्ट्री निकाल लेता हूँ। चलते हैं अपनी नंबर एट ट्रिक पर, जो होने वाली है हमारी सी पी आर पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको फटाफट रन करते हुए यहाँ पर आ जाना है एंड यहाँ पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर बैठे रहना है और थोड़ा सा वेट कर लेना है जिससे एनिमी साइड आ जाए। उसके बाद आप यहाँ पर एनिमी को ईजिली किल कर सकते हो एंड आप देख सकते हो कि इन दोनों एनिमी को मैंने कितनी ईजिली किल कर दिया है और उनको बिल्कुल भी डाउट नहीं हुआ है कि मैंने उनको कहाँ से किल किया है। और मैं सजेशन करूंगा कि आपको भी यह ट्रिक करके देखनी चाहिए। और आपको यहाँ पर जोन का भी ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर जोन बहुत ही ज़्यादा जल्दी आ जाता है। और ऐसे ही मेरे को एक एनिमी ऊपर की साइड दिखाई दे जाता है जिसको भी मैं डैमेज दे देता हूँ, बट मैं यहाँ पर gloo wall लगाकर बच जाता हूँ। उसके बाद मैं अपना थोड़ा सा दिमाग लगाता हूँ और यहाँ पर मैं सोचता हूँ उसको ग्रेनेड से ही किल कर दूँ, बट फिर मैं उसको यहाँ पर ग्रेनेड फेंक देता हूँ और उसके बाद मेरे को यहाँ पर ग्रेनेड से भी एक किल मिल जाता है। और मेरे को यहाँ पर फोर्थ एनिमी भी दिखाई दे जाता है, शायद इसका इंटरनेट ही भाग गया होगा। और यहाँ पर मेरा क्वाड्रा किल के साथ ईजिली विक्ट्री हो जाती है। अपनी नंबर सेवन ट्रिक होने वाली है फैक्ट्री पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको यहाँ पर लेटे रहना है एंड जो एनिमी सामने से आते हैं आप उनको यहाँ पर ईजिली किल कर सकते हो। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने एक किल बहुत ही आसानी से कर दिया है। एंड यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के बाद मैं अपने टीममेट से बोलता हूँ कि आप आगे जाकर फाइट लो जिससे एनिमी बाहर की साइड निकल जाए। आपको भी सेम ऐसे ही करना है। उसके बाद मैं एनिमी को डैमेज देता जा रहा था, बट यहाँ पर मेरा एक किल चोरी हो जाता है। बट उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारा किल चोरी हो गया, हमें तो अपना विक्ट्री निकालने से मतलब होना चाहिए। और ऐसे ही मेरे को एक एनिमी और दिखाई दे जाता है जिसको भी मैं आसानी से किल कर देता हूँ और अपना विक्ट्री निकाल लेता हूँ। नंबर सिक्स ट्रिक होने वाली है हमारी पीक पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको लॉन्ग रेंज की वेपन परचेस करके फटाफट यहाँ पर आ जाना है एंड जो आपको ये एम्बुलेंस टाइप की जो भी है इसके ऊपर आपको लेट जाना है और यहाँ पर लेट जाने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा एंड आपको यहाँ पर पैसेंस भी बनाकर रखना पड़ेगा जिससे एनिमी इस साइड आ जाए। बट मेरे रैंडम टीममेट थे जो मेरी एक भी नहीं सुन रहे थे और अपने आप ही रस करते फिर रहे थे और मेरे को यहाँ पर एक एनिमी दिखाई देता है जिसको मैं आसानी से किल कर देता हूँ। और नंबर फाइव ट्रिक होने वाली है हमारी मार्स इलेक्ट्रिक पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक ग्लूवाल और एक लॉन्ग रेंज की वेपन परचेस कर लेनी है एंड उस ग्लूवाल को यहाँ पर इस तरह से लगाना है जैसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ। उसके बाद आपको फटाफट रन करते हुए ग्लूवाल के पास आ जाना है एंड आपको ग्लूवाल के ऊपर जंप करके यहाँ पर लेट जाना है और यहाँ पर लेट जाने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं कैसे एनिमी को ईजिली किल करता हूँ। आपको भी यह ट्रिक करके देखनी चाहिए। और यहाँ पर मैं दो एनिमी को बहुत ही ईजी तरीके से किल कर देता हूँ। और अगर आप मेरी वीडियो पर अभी तक बने हुए हो तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मेरे को कमेंट करके बताओ कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर बनाकर दे दूं। और मैं सोच रहा हूं कि नेक्स्ट वीडियो कलाहारी मैप के ऊपर बना दूं क्योंकि वह मैप बिल्कुल भी समझ नहीं आता। और यहां पर मेरे टीममेट उसके ऊपर रश करते हैं बट वह आसानी से किल हो जाता है। और वीडियो को ज़्यादा बड़ी ना करते हुए चलते हैं अपनी नंबर फोर ट्रिक पर जो होने वाली है हमारी फैक्ट्री पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक मिडल रेंज की वेपन परचेस कर लेनी है एंड फटाफट रन करते हुए यहाँ पर आ जाना है और स्कोप ओपन करके आपको नीचे की साइड जंप कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर आ जाओगे बट आपको यहाँ पर बहुत ही सावधानी से जंप करना है वरना आप नीचे गिर जाओगे। और यहाँ पर मेरे तीनों ही टीममेट आसानी से किल हो जाते हैं, पता नहीं कितना ज़्यादा गंदा खेल रहे थे बट मैं यहाँ पर एक एनिमी को किल कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा वेट करने के बाद मेरे को एक एनिमी और दिखाई दे जाता है जिसको भी मैं आसानी से किल कर देता हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के बाद मैं अपना किल भी कंफर्म कर लेता हूँ। आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने दो किल आसानी से निकाल लिए हैं। और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपनी नंबर थ्री ट्रिक पर जो होने वाली है हमारी रिमनाम विलेज पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको फटाफट रन करते हुए यहाँ ग्रीन हाउस के पास आ जाना है एंड यहाँ पर आ जाने के बाद आपको ग्लूवाल लगा देना है। उसके बाद आपको ग्लूवाल पर जंप करना है बट मुझसे पहली बार में ये ट्रिक नहीं हो रही थी इसलिए मैं सेकंड बार इस ट्रिक को कर देता हूँ। और यहाँ पर मेरे को एक एनिमी दिखाई दे जाता है बट वो एनिमी यहाँ पर ग्लूवाल लगा लेता है बट टेंशन वाली बात नहीं है, हम भी यहाँ से किल करके ही रहेंगे। और मेरे को थोड़ा सा वेट करने के बाद एक एनिमी दिखाई देता है जिसको दो सौ अट्ठानवे का हेड लग जाता है और वह आसानी से किल हो जाता है। और यहाँ पर मैं सेकंड एनिमी को भी ईजिली किल कर देता हूँ और थर्ड वाले एनिमी को तो मैं बिल्कुल ही आसानी से किल करके अपना विक्ट्री निकाल लेता हूँ। नंबर टू ट्रिक होने वाली है हमारी रिमनाम विलेज पर ही। इस ट्रिक को करने के लिए आपको यहाँ पर आ जाना है एंड आपको यहाँ इसके नीचे से होते हुए पानी के अंदर से यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर आकर आपको कवर ले लेना है। एंड आप देख सकते हो जैसे एनिमी यहाँ पर गार्डन में घूम रहे हैं आप उनको यहाँ पर इजीली किल कर सकते हो। बट यहाँ पर मेरे को थोड़ा बहुत डैमेज ही दे पाता हूँ। बट टेंशन वाली बात नहीं है, मेरे को यहाँ पर एक एनिमी दिखाई देता है जिसको भी मैं रेड नंबर मार देता हूँ। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने कितना ज़्यादा डैमेज दे दिया है। फाइनली मेरे को एक किल भी मिल जाता है, बट वह थोड़ा साइड में चला जाता है और मेरे को यहाँ पर थोड़ा वेट करना पड़ता है। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर एक एनिमी को और भी किल कर देता हूँ, बट मेरे को यहाँ पर हील करनी पड़ जाती है क्योंकि मेरे को यहाँ पर अच्छा खासा डैमेज मिल गया था। एंड हील करने के बाद मैं यहाँ पर अपना किल कंफर्म करता हूँ और यहाँ पर मैं दो किल कर चुका हूँ। एंड मेरे को यहाँ पर थर्ड वाले एनिमी की तलाश है कि वह कहाँ पर गया है। एंड यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के बाद मेरे टीममेट उसको भी आसानी से किल कर देते हैं। एंड यहाँ पर मेरा विक्ट्री हो जाता है। चलते हैं अपनी नंबर वन ट्रिक पर, जो होने वाली है हमारी न्यूरेक डैम पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको मात्र दो gloo wall इस तरह से लगाने हैं जैसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ। एंड उसके बाद आप यहाँ पर जंप करके gloo wall के ऊपर आ जाओगे और gloo wall के ऊपर आ जाने के बाद आपको स्कोप ओपन करके इस लकड़ी के ऊपर आ जाना है। एंड उसके बाद आपको घर के ऊपर चले जाना है। और यहाँ पर आ जाने के बाद आपको तो पता ही होगा कि आप यहाँ से कितने ज़्यादा किल निकाल सकते हो और अकेले ही मैच को विन भी करा सकते हो। और यहाँ पर मेरे को एक एनिमी दिखाई देता है जिसको मैं डैमेज दे देता हूँ और वह कवर ले लेता है। बट फाइनली मैं उस एनिमी को पूरी तरह से किल कर देता हूँ और वह एनिमी सोच रहा होगा कि उसको मैंने कहाँ से किल किया है। और यहाँ पर लास्ट का ही एनिमी बचा होता है। और जो भी ट्रिक मैंने आपको वीडियो के अंदर बताई है, आपको सभी ट्रिक का यूज करके देखना चाहिए। अगर आपको कोई भी ट्रिक करने में दिक्कत होती है आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो।